नमस्कार आदाब, सलाम, श्रस्त्रिय अकाल जी, सबनू, जैसा कि आप सब जानते हैं, हम इस सीरीज में बात कर रहे हैं मौल्दीव्स की, अब तक के वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं मौल्दीव्स के कुछ इंपॉर्टन फैक्ट्स and टूरिजम रिलेटिर इंफॉर्म As per the latest guidelines from the local government in Maldives, आप के पास होना चाहिए negative PCR test report, जो की arrival date के 96 hours के अंदर किया गया हो जी हाँ, COVID negative report बहुत ज़रूरी है, आप जिस भी country से आ रहे हों, ये साथ ज़रूर ले के आएं इसके बाद है IMUGA, इमुगा पर registration, इमुगा है Maldives का digital immigration service system, ये एक website है जहां जाके आपको अपना travel health declaration form भरना होता है, जो की आपकी international flight के departure time से 24 घंडे के अंदर होना चाहिए ये एक simple form है, जहां जाके आपको कुछ basic traveling details देनी होती है, और submit करने के बाद आपको मिलता है QR code, जो की चेक किया जाता है Maldives के immigration पर, आप इसकी photo लेके रख सकते हैं, या प्रिंट भी चलेगा Third point on, के लिए है, जो यहां के एक से जदा island पर stay करना चाहते हैं, for example, आप two night local island, जैसे माफुशी या हुलुमाले में stay कर रहे हैं, और फिर आगे के stay आप किसी resort में करना चाहते हैं, तो ये part बहुत कम लोगों को पता होता है, और बहुत problems भी face करने पड़ती है, जो आपका vacation खराब भी कर सकती है, पहले तो मैं suggest करूंगे कि ऐसा plan ना बनाए, अगर बना लिया हो, तो आपको चाहिए split step permission, जो कि दोनों hotel से request करने पर मिलेगी, और again, PCR test, mostly hotels ये मांगते हैं, so be careful on this, बाकी ऐसा कुछ भी खास नहीं है, आप पे फिकर मौल्दीज में, आईए और यहां beautiful beaches और islands का अनग लीजिए, कुछ भी इस topic से related questions हो आपके mind में, तो please comment करके बता सकते हैं, I will definitely try to answer all your questions, और next video में discuss करते हैं, how to book a trip for Maldives, वीडियो काम का लगा, तो like और share करते रहिए, चैनल को subscribe करना ठीक लगे, तो do it, शुक्रिया